हेलो दोस्तो मैं आशोक आपका स्वागत करता हूँ मेरे चैनल ट्रांसपोर्ट ओनलाइन पे आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ टाटा एस वीकल के बारे में टाटा एस जो की छोटा हाथी के नाम से जाना जाता है काफी फेमस काफी पॉपिलर है तो मैं आज आपको इसक खरीदना चाहिए और किस तरह है किसी भी ट्रांसपोर्टर के लिए यह बैनिफिटीड है तो टाटा एस का जो बोडी टाइप है वो यूवी टाइप आपको मिलेगा आप देख सकते है यूवी टाइप यह टाटा वो टाटा एस बोडी अवेलेबल है यहां पे और इसकी जो ओफिशियल टैग लाइन है जो टैग लाइन हम यूज करते है वो है पीकप की पावर कमाल की माइलेज तो सबसे पहले दोस्तों जो टाटा सूपर एस मिंट यह जो है डीजल में है और इसकी जो मैं आपको बता देना चाहता हूं इसकी जो माइलेज होगी यहां पे 17.9 किलोमेटर पर लेटर मतलब 17-18 किलोमेटर पर लेटर के माइलेज कमपनी यहां पे क्लेम कर रही है दूसरा दोस्तों इसका अगर प्राइस की अगर बात की जाए जो सबसे मेन है जो अगर रेट की बात की जाए तो यहां पे इसका जो प्राइस यहां पे कमपनी ने जो decide कर रख है देली के X showroom के according ये रहेगा आपका 5,9,000 रुपए इसमें आपको जो मिलेगा जो 1396 1396 CC का engine यहाँ पे मिलेगा ठीक है power steering यह होगा maximum power जो होग इसकी 69 BHP मतलब 79 BHP और 79 BHP रहेगी आपकी 4000 RPM पे ठीक है इसके अलावा top speed जो आपके रहेगी top speed आपके रहेगी 125 किलोमेटर पर आवर एंड टाटा सुपर एस जो मेंट है इसका maximum load जो रहेगा load capacity यहाँ पे company के दवारा जो क्लेम की गई है 1000 किलो यहाँ पे क्लेम की गई है ठीक है जी और दूसरा यहाँ पे fuel tank जो आपकी fuel tank की capacity है 38 लिटर 38 लिटर यहाँ पी fuel tank की capacity है तो जो भी transporter या packers कोई other vehicle अगर use कर रहे है तो यह भी काफी benefited vehicle होगा जैसे कि आपको बताए design इसका काफी अच्छा है पीक अप की power कमाल की mileage जो official tag line इसके जो दे गई है कि mileage भी इसके अच्छी है और पीक अप की power भी है 1000 kg तक का जो है कोई भी सामान या consignment आप इसमें load कर सकते है ठीक है इसके अलावा अगर और ज़्यादा आप information चाहते है तो मेरे channel से आप जुड़ सकते हैं Thank you for watching video